हमारी हर एक वीडियो में हमारी यही कोशिश रहती है कि हम आपको कुछ सिखाएं और आपके पास तक हर एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पहुंचाएं, और उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के बारे में, जिसमें सबसे पहले बात करने वाले हैं CDSL के बारे में, जहां पर आज के दिन आपको इस शेयर के अंदर 1.26% की शानदार तेज़ी देखने को मिल रही है। पंद्रह सौ रुपये के लेवल पर शेयर अभी आपको ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है, लेकिन आज ही के दिन CDSL के अंदर HDFC सिक्योरिटीज़ को लेकर काफ़ी बड़े टारगेट निकल कर आए हैं। आप देख सकते हैं HDFC सिक्योरिटीज़ ने CDSL के अंदर बाय की रेटिंग दी है और सत्रह सौ पंद्रह रुपये के टारगेट प्राइस यहां पर सेट किए हैं। इस टारगेट प्राइस को देने के पीछे कुछ बड़ी वजह भी यहां पर बताई है। सबसे पहले आपको ये जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी होगा कि ये टारगेट प्राइस जो दिए हैं ये कितने टाइम पीरियड के दिए गए हैं। HDFC सिक्योरिटीज़ का मानना है कि CDSL आने वाले छः महीनों के अंदर आपको ये शेयर सत्रह सौ पंद्रह रुपये के टारगेट प्राइस पर ट्रेड करते हुए देखने को मिलेगा। और उसके पीछे का इन्होंने जो सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न बताया है वो है CDSL के एक्टिव डीमेट अकाउंट्स। जी हाँ दोस्तों, CDSL के बाद जो एक्टिव डीमेट्स अकाउंट्स है वो इंडिया के अंदर नंबर वन कंपनी बन चुकी है और बहुत तेज़ी से ये जो नंबर्स हैं ये बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जिस कारण से ये शेयर आपको बहुत मल्टीपल रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। मैं अगर आपको पर्सनली इस शेयर्स के लिए रिकमेंड करूं तो डेफिनेटली अगर ये शेयर्स आपको तेरह सौ रुपये से लेकर तेरह सौ पचास रुपये के लेवल पर मिलता है तो यहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म पर्पज से यहाँ पर आप दो हज़ार रुपये तक के भी टारगेट लेकर चल सकते हैं। दोस्तों, IT sector की इंडिया की first largest company Tata consultancy services, जहां पर आज के दिन कंपनी ने अपने Q4 के रिजल्ट की डेट अनाउंस कर दी है और साथ ही साथ कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को फाइनल डिविडेंड भी देने जा रही है। TCS जहां पर रिसेंटली हमें बायबैक भी कंप्लीट होते हुए देखने को मिला है और इसी के साथ में पिछले एक महीने में शेयर्स ने लगभग छः परसेंट तक के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। TCS का Q4 का रिजल्ट हमें 11 अप्रैल 2022 को देखने को मिलने वाला है और इसी के साथ कंपनी अपने शेयर होल्डर्स के लिए फाइनल डिविडेंड भी यहां पर देने जा रही है। तो 11 अप्रैल 2022 की डेट को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। जैसे ही रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा आपको हमारे Telegram Channel और हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिया जाएगा। ये शेयर्स भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए काफ़ी अच्छा है। सैंतीस सौ रुपये के टारगेट प्राइस पर आप इस शेयर्स के अंदर पोजीशंस बना सकते हैं। शॉर्ट टर्म में चार हज़ार रुपये के टारगेट और लॉन्ग टर्म में लगभग पचपन सौ रुपये तक के टारगेट आपको इस शेयर्स के अंदर देखने को मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं Jindal steel and power limited के बारे में, यानी कि JSPL के बारे में। आज की आज के दिन आपको JSPL के अंदर कोई बड़ी तेज़ी तो देखने को नहीं मिली, लेकिन JSPL को लेकर जो न्यूज़ निकल कर आ रही है, कह सकते हैं कि वो न्यूज़ काफ़ी बड़ी है।
पिछले एक साल में जेएसपीएल ने लगभग 20 परसेंट के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं और जो न्यूज़ यहाँ पर आज के दिन निकल कर आई है, नो डाउट मंडे के दिन आपको इस शेयर्स के अंदर अगेन रिकवरी देखने को मिल सकती है। JSPL plants largest and greenest steel plant in Odisha. तो company Utkal B one and B two coal block को एक्वायर करने के बाद में काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट डिक्लेयर कर रही है कि अब जो जेएसपीएल है वो ओडिशा के अंदर वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ग्रीनेस्ट फैसिलिटी बनेगा और वहां से कंपनी ग्रीन स्टील मेकिंग करेगी। यानी कि काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट आज के दिन हमें जेएसपीएल की तरफ से ये आते हुए देखने को मिल रही है। उन्होंने यहां पर यह भी क्लेम किया है कि JSPL is the first steel maker in the world to build coal gasification to produce steel using clean coal technologies. जी हाँ दोस्तों, जिस टेक्नोलॉजी से ये अब स्टील को मैन्युफैक्चर करने वाले हैं, जिस स्टील को प्रोड्यू-, प्रोडक्शन करने वाले हैं, ऐसा आपको वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम देखने को मिलेगा। हालांकि ये चीज़ें किस प्रकार से सक्सेसफुल होती है ये तो हमें लॉन्ग टर्म में देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ जेएसपीएल के अंदर अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है पाँच सौ रुपये के स्टॉप लॉस को ध्यान में रखिए। काफ़ी टाइम शेयर्स ने इस लेवल पर सस्टेन किया है और शॉर्ट टर्म टारगेट आप यहाँ पर पाँच सौ साठ रुपये का लेकर चल सकते हैं। शेयर्स बुरा नहीं है, फाइनेंशियल नंबर्स भी कंपनी के रिकवरी मोड पर हैं, जिस कारण से यहाँ पर अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर भी आप मन बना सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं अनदर शेयर्स के बारे में जिसका नाम है GR infra projects limited. Infra से रिलेटेड कंपनी जिसकी ग्रोथ आने वाले लॉन्ग टर्म में काफ़ी तेज़ी से आपको देखने को मिलने वाली है। जीआर इंफ्रा के अंदर जो वॉल्यूम बेस काम है वो डिसेंट हमें देखने को मिल रहा है। आज के दिन भी ऑलमोस्ट हमें तीस हज़ार क्वांटिटी जीआर इंफ्रा की ट्रेड होते हुए देखने को मिली है, लेकिन आज के दिन जो जीआर इंफ्रा को लेकर न्यूज़ निकल कर आई है वो काफ़ी पॉजिटिव है। उसके पहले अगर पिछले एक महीने के रिटर्न्स की बात करें तो लगभग पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स जीआर इंफ्रा ने अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। और आज की अगर बड़ी अपडेट्स की बात करें तो जीआर इंफ्रा के हाथ में काफ़ी बड़ा ऑर्डर हाथ लगा है। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के अंदर कंपनी को ये ऑर्डर हाथ लगा है जिसमें राजगढ़ के अंदर जो आरी प्रोजेक्ट है उसे कंपनी ने यहाँ पर जीत लिया है। काफ़ी बड़ी अच्छी खबर निकल कर आ रही है ये। साथ ही साथ यहाँ पर जो इंटीमेशंस भी दिया गया है काई का अपॉइंटमेंट डेट का national highway authority of India की तरफ से यहाँ पर अपडेट हमें देखने को मिल रही है। तो यदि आप भी जीआर इंफ्रा के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आप शॉर्ट टर्म पर्पज से खरीदारी कर सकते हैं और सोलह सौ अस्सी रुपये तक के टारगेट यहाँ पर लेकर चल सकते हैं।
द एंड में बात करना चाहूँगा लास्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है H D F C asset management company limited, जहां पर आज के दिन आपको इस शेयर्स के अंदर साढ़े छः परसेंट तक की शानदार तेज़ी देखने को मिल रही है। H D F C M C के अंदर जो एल आई सी का स्टेक है उसे यहाँ पर एल आई सी ने इंक्रीज़ कर दिया है, जिस कारण से आपको इतनी अच्छी तेज़ी आज के दिन इस शेयर्स के अंदर देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं H D F C A M C shares gain five percent after L I C raise stake, यानी कि एल आई सी ने अपने स्टेक को H D F C A M C के अंदर इंक्रीज कर लिया है। काफ़ी अच्छी ये न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है। हालांकि दिसंबर क्वार्टर के जो रिजल्ट निकल कर आए थे वहाँ पर हमें जो इनके नंबर्स है वो थोड़े प्रेशर में देखने को मिले थे, लेकिन यहाँ पर अब हमें बड़े फंड हाउसेस की खरीदारी इस, इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है, जिस कारण से एस्टीमेट लगाया जा रहा है कि एमसी के H D F C M C के रिजल्ट आपको क्यू फोर के नंबर्स में रिकवरी देखने को मिल सकती है। तो यदि आपने इन शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर जो स्टॉप लॉस और जो टारगेट प्राइस है वो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। आपके लिए हर एक वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा हमारी टीम वर्क करती है, जिस कारण से आपके पास तक हर एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाती है। लेकिन आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप जितना ज़्यादा हो सके इस चैनल को सपोर्ट करिए और आपकी जो भी क्यूरी है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर बताइए, हम उसको बिल्कुल अपडेट्स करेंगे, बिल्कुल उसे हमारे नॉलेज में लाएंगे और आपके पास तक हर एक इंफॉर्मेटिव अपडेट शेयर कर पाएंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।